Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ mutton curry और ये mutton curry मैं आज pressure cooker में बनाऊंगी और काफ़ी आसान तरीके से मैं बताऊंगी आप लोगों को, तो काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इस mutton curry को बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और काफ़ी टेस्टी हमारा mutton curry बना है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा। और मैं आज काफ़ी आसान तरीके बताऊंगी बनाने के। और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और मटन हमारा देख सकते हैं आप कितना बढ़िया तरीके से गल गया है और काफ़ी अच्छे तरीके से बना है, देख कर ही कितना अच्छा लग रहा है। अगर देखने में कोई चीज़ अच्छा लगता है तो सोचिए खाने में कितना अच्छा लगता होगा। काफ़ी बढ़िया मटन बना है हमारा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो mutton curry बनाने के लिए थोड़ी सी यहाँ पर तैयारी भी करनी पड़ती है। तो हमने यहाँ पर लिया है सात से आठ मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको हमने लंबे लंबे मोटे टुकड़ों में काट लिया है। प्याज को आपको बहुत ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ पर लिया है एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा, पंद्रह से बीस लहसुन की कली और ये चार बड़े साइज़ का टमाटर, जिसको हमने बड़े बड़े टुकड़ों में ही काट लिया है। और अब हम लहसुन अदरक का पेस्ट बना लेते हैं। मैं यहाँ पर इसको सिलवटे पर पीस रही हूँ लहसुन और अदरक को। आप इसको मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। तो हम यहाँ पर पहले इसका स्मूथ सा एक पेस्ट बना लेते हैं अदरक लहसुन का। तो ये हमारा अदरक लहसुन का स्मूथ सा पेस्ट बन करके तैयार है, अच्छे से ये पिस चुका है। तो इसको हम उठा लेते हैं प्लेट में। और ये लगभग दो बड़े चम्मच के बराबर अदरक लहसुन का पेस्ट है। अगर आप पेस्ट भी ले रहे हैं बाज़ार वाला या कोई भी, तो आपको इतना पेस्ट आपको लेना है। इसको हम उठा लेते हैं प्लेट में। हमने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम मटन, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। मटन को अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है। इसको चार पांच पानी से अच्छे से धो लीजिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, चार छोटी चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, दो छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तीखा कम होता है, उससे बस अच्छा सा कलर आ जाता है। इसके बाद हम एक छोटी चम्मच गरम मसाला और एक छोटी चम्मच यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिए हैं। इसके बाद जितना हमने प्याज लिया था उसका आधा प्याज हम इसमें डाल देंगे। आधी कटोरी हमने यहाँ पर दही डाला है और दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। अब हम इन सारे चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये काम आप किसी चीज़ से भी कर सकते हैं, किसी चम्मच वगैरह से, लेकिन हाथों से काफ़ी अच्छे से हो जाता है।
तो मैं यहाँ पर हाथों से इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। तो, तो मटन हमारा मैरिनेट होके तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो हमने यहाँ गैस पर रखा है pressure cooker और कुकर हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसमें हम डालेंगे और दो बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी और तेल से काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आता है। दोनों ही चीज़ें आप डालें, काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आएगा। और हमें यहाँ पर लिए है कुछ खड़े मसाले, जीरा, सूखी लाल मिर्च, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता। इन सबको हम इसमें डाल देंगे और इन सब का कलर थोड़ा सा हम चेंज होने देंगे। ये सब जब हमारा पक जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे प्याज। जो हमने आधा प्याज बचा के रखा था वो हम डाल देंगे इसमें। आधा प्याज हमने मैरिनेट करने के टाइम डाल दिया था मटन में और आधा हमने बचा लिया था। प्याज को हम हल्का गोल्डन होने तक भून लेंगे। प्याज हमारा हल्का गोल्डन भून चुका है। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। अब हम डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। आधा पेस्ट हमने बचा लिया था वो हम डाल देते हैं इसमें। और एक मिनट तक ही भूनना है इसको। अदरक लहसुन के पेस्ट को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। हम यहाँ पर पूरा प्रोसेस करेंगे मीडियम फ्लेम पे ही। और अब हम इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ मटन। तो सारे मटन को हमने यहाँ पर डाल दिया है इसमें। अब हम इसको मिला देंगे। यहाँ पर आप गैस के फ्लेम को हाई भी कर सकते हो, क्योंकि अब इसमें से काफ़ी सारा पानी छूटने वाला है। ये मटन जो काफ़ी सारा पानी रिलीज करेगा, तो इसलिए आप यहाँ पर फ्लेम को हाई कर दीजिए, या फिर आप मीडियम टू हाई रख सकते हैं फ्लेम को। इसको हम ढक देंगे। तो दो तीन मिनट के लिए हमने छोड़ दिया था इसको ढक करके, और देख सकते हैं आप काफ़ी सारा ये पानी रिलीज हो गया है। इसको हम दोबारा से एक बार चला देंगे। इसको थोड़ी देर पे इसको चलाना भी ज़रूरी है, नहीं तो ये नीचे तले से लग जाएगा। और हम इसमें अब डालेंगे टमाटर, ताकि टमाटर भी हमारा अच्छे से गल जाए। और टमाटर डाल के हम इसको दोबारा से मिला देंगे और इसको हम फिर से ढक देंगे तीन चार मिनट के लिए। फ्लेम को आप मीडियम ही रखें।
तो तीन चार मिनट हो गया है। तो ढक्कन हम हटा लेते हैं और ये देखिए हमारा टमाटर भी काफ़ी अच्छे से गल गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको खुले में ही इसको हम अच्छे से भूनेंगे हर दो मिनट पे लगातार चलाते हुए। ये सारे चीज़ जो है अच्छे से आपस में मिक्स हो जाना चाहिए। इसको लगातार चलाते हुए अच्छे से इसको भूनना है और जितना ही आपको अभी पानी दिख रहा है, आपको भूनते भूनते ये सारा पानी बिल्कुल ख़त्म कर देना है इसमें, ताकि अच्छे से हमारा मटन भून जाए। मटन में जो है भूनने वाला प्रोसेस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जितने अच्छे से मटन भुना जाएगा उतना अच्छा मटन का टेस्ट आएगा। तो ये देख सकते हैं आप, इसमें पानी लगभग अब बिल्कुल ना के बराबर है। अब बस इसमें से साइड से बस तेल दिख रहा है। मटन हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से भून गया है। अब हम डाल देंगे इसमें पानी। आप देख सकते हैं इसमें जो ये तेल सिर्फ छोड़ता है साइड से, इसमें बिल्कुल अब पानी नहीं बचा है कहीं से। तो इसको मैंने लगभग छः सात मिनट तक अच्छे से इसको भूनना है खुले में ही। तो आपको भूनना बहुत ज़रूरी है अच्छे से। और टमाटर प्याज हमारा सारा चीज़ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है इसमें। अब हम डाल देते हैं पानी। तो हमने यहाँ पर पहले जो हमने मैरिनेट किया था उसी बर्तन को धोकर पहले डाल दिया है। ये आधा गिलास के लगभग पानी है और आपको जितना gravy चाहिए उतना पानी आप डाल लीजिए। हमने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला है टोटल, डेढ़ गिलास पानी काफ़ी होगा। और इसमें आपको एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल डालना, डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको जितना gravy चाहिए आप उतना ही पानी डालें, क्योंकि pressure cooker में जो पानी जलता नहीं है बिल्कुल भी। और इसको हम ढक्कन बंद करेंगे और अब हम इसमें कम से कम चार सीटी लगाएंगे। हमने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे इसको चार सीटी लगा लिया है। अब हम ढक्कन खोलते हैं। मटन हमारा बन के रेडी है। काफ़ी अच्छा सा मटन बना हमारा। तो इसको हम एक बार चला देते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे mutton masala. एक बड़ा चम्मच हम भर के यहाँ पर mutton masala डालेंगे। और यहाँ पर चार सीटी में मटन हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से गल गया है। कई बार डिपेंड करता है मटन कैसा है। मटन अगर फ्रेश हो तो चार सीटी में, तीन से चार सीटी में ही मटन गल जाता है। अगर मटन फ्रेश नहीं होगा तो इसमें पाँच छः सीटी भी लगाना पड़ सकता है। ऊपर से हम डाल देंगे हरा धनिया। काफ़ी अच्छा सा मटन हमारा बना है। और अब ये मटन सर्व करने के लिए रेडी है। इसको थोड़ा सा ठंडा होने दें, उसके बाद सर्व करें। और मैं यहाँ पर आपको काट कर दिखा देती हूँ। मटन हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से गल चुका है। देखिए मटन हमारा बिल्कुल फ्रेश था तो इसलिए बहुत जल्दी ये मटन गल गया है। लीजिए हमने मटन को सर्व कर लिया है। कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, कितना टेस्टी लग रहा है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।